प्रेमचंद का एक चित्र मेरे सामने है, पत्नी के साथ फोटो खिचा रहे हैं नमस्कार वच्चों, आज का हमारा पाठ है प्रेमचंद के फटे जूते और हरी शंकर परसाई जी ने इसे अत्यांत रोचक भाशा में लिखा है लेखक ने कहा कि प्रेमचंद का एक चित्र उनके सामने है, उस चित्र में वे पत्नी के साथ फोटो खिचवा रहे हैं उन्होंने अपने सीर पर मोटे कपड़े की एक टोपी पहन रखी थी, कुर्ता और धोती पहनी हुई थी, जैसे कि पुराने समय में लोग पहना करते थे कानों के साथ का भाग कुछ चिप्टा हुआ था और गालों की हडिया कुछ उबरी हुई थी किन्तु उनकी मूछें काफी घनी थी, जिससे उनका चेहरा भराभरा सा दिखाई दे रहा था उन्होंने कैनवास के जूते पहन रखे थे, और उसके फीते जो थे, वो सही तरीके से, लापरवाही से बांदे वे थे और जो बांदे की जो रस्यां होती है जूते की, उन पर लोहे की पत्री निकल आई थी और यही कारण था कि जूते के सुराख में उन्हें डालने में कठिनाई होती थी, इसलिए जैसे तैसे उन्हें बांद लिया गया था उनके दाहीने पाउं का जूता तो ठीक है, यानि राइट जो पैर है उसका जूता ठीक है, लेकिन लेफ्ट का कुछ फटा हुआ जूता था और उसमें आगे की और एक बहुत बड़ा छेद हो गया था जिसमें से उनकी उंगले बाहर दिखाई दे रही थी और यह सब लेखक इसलिए बता रहा है कि सहित्ते कारों की उस समय जो है कैसी दशाती यह वर्नन करने के लिए यहाँ पर लेखक ने बताया है और प्रेमचन के फटे जुते इस बात की और संकेत करते हैं कि उनके पास धन का अभाव था, पैसी का अभाव होता था और फिर केते हैं कि जब उन्हें ऐसा दिखाई दिया तो उन्हें ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लेगी लेखक को और लेखक को थोड़ा क्रोध आया कि क्या फोटो खिचवाना ही था तो ठीक से जुते ना पहन लेते फोटो ना खिचवाने से क्या बिगड़ जाता यानि कि लेखक कहता है कि बुरी फोटो खिचवाने से तो ना खिचवाना ही ठीक रहता किन्तु फिर वह सोचता है कि शायद फोटो खिचवाने के लिए पत्नी ने कह दिया होगा और प्रेमचंद जी पत्नी की बात को टाल नहीं सकते थे इसलिए उन्होंने यह का होगा कि अच्छा चल भई कहकर फोटो खिचवाने के लिए बैठ गई होगे किन्तु दुख की बात यह है कि आजमी के पास फोटो खिचवाने के लिए भी कोई अच्छा जुता ना हो यहाँ पर लेखक दुखी होता है और सोचता है कि शायद प्रेमचंद के पास भी दूसरा जुता ना हो इसी लिए वो फटा हुआ जुता पैन करके फोटो खिचवाने के लिए बैठ गए होंगे फिर वह लेखक की विवश्ता प्रेमचंद की विवश्ता पर विचार करता है और कहता है कि मैं तुम्हारी फोटो देखते देखते तुम्हारे दुखों को अनुभव कर रहा हूँ मैं हैसूस कर रहा हूँ कि तुम कितने दुखी होगे और मेरा मन रोने को कर रहा है अर्थात लेखक को क्या लगता है कि उनकी मजबूरी समझ में आ जाती है प्रेमचंद जी की और उनकी आखों में जो दर्द है उसे देख करके रोने का मन लेखक का करता है यहाँ पर प्रेमचंद के व्यक्तित्व की साजगी की ओर संकेत किया है और उनके पास जो अभाव हैं जीवन के प्रेमचंद जी के पास उनके बारे में लेखक बात करता है साथ ही उसे साहानूभूती भी होती है फिर सला भी वह देता है कि कम से कम जूता नहीं था तो फोटो की च्वाना कुन सथ जरूरी था और यदि फोटो खिच्वाना ही था तो जूते तो ढंके पहन लिये जाते फिर वे कहते हैं कि तुम फोटो के महत्यों को नहीं समझते हो क्योंकि लोग फोटो देखकर ही वेक्ति के महत्यों का आकलन करते हैं कि वेक्ति कितना महत्यूपूर्ण है फिर कहता है कि अगर तुम्हें तुम्हारे पास जूते नहीं थी तो किसी से अच्छे जूते मांग लेते फिर वैबेंगे करता है लोगों पर कटक्ष करता है कि लोग तो मांगा हुआ कोट पहन करके दुला बन जाते हैं लोग तो मांगी हुई कार से बारात में चले जाते हैं जिसे लोगों की नजरों में शान शौकत बढ़ जाए यहां तक कि लोग फोटो खिचवाने के लिए दूसरों की वीबी भी मांग लेते हैं अर्थात दूसरे की वीबी के साथ फोटो खिचवा लेते हैं और तुम हो कि तुम से तो जूते भी नहीं मांगे गई इसलिए फिर वह वापस प्रेमचंद जी को कहता है कि तुम तो फोटो का मैज़ नहीं समझते हो लोग तो खुश्बुदार तेल लगा करके फोटो किचाते हैं तक फोटो में से भी खुश्बु आई यहां पर फिर से वेंगे किया गया है गंदे से गंदे आदमी की भी फोटो में खुश्बु दिखाई देती है गंदे से गंदे आदमी भी बंसमर करके फोटो किचवाते हैं अब तक यह फोटो में सुन्दर लगें यहाँ पर फिर से हम प्रेम चंढ जी की साथगी को देख सकते हैं और दिखावे की जो प्रवर्ति चल रही है समाज में उस पर लेख़क ने वेंगे किया है उसके बाद फिर से लेखक कहता है कि टोपी और जूते की कीमत को लेकर समाज में जो दिश्टी कौन है टोपी आठाने की मिल जाती है जूते पांच रुपे से कम के नहीं मिलते यानि कि टोपी की कीमत जूतों से बहुत सस्ती है जूता हमेशा टोपी से कीमती रहा है और अब तो कीमत और भी बढ़ गई है एक जूते के बदले 25 टोपियां निचावर करते हैं अर्थाथ एक जूते की कीमत में 25 टोपियां खरीदी जा सकती है जिबकि जूतों की अपेक्षर टोपी का स्थान उचा है यानि अधीक सम्मानिय होना चाहिए लेकिन जो चीज सम्मानिय नहीं है वह अधीक कीमती है यहाँ पर फिर से वहवेंगे कर रहा है कि भाई जो चीज इतनी कीमती नहीं है उसकी कीमत जादा है और टोपी सर पर रहती है तो भी किमती नहीं है टोपी और जोते की कीमत का अंतर बता करके यहाँ पर समाज में व्याप्त उचाही और निचाही का जो समान का फर्क है उस पर लेकिक ने वेंगे किया है टेमचंद की आर्थिक दशा भी यहाँ सपर दिखाई देगी और जो लेकर की शैली है वेंगे से भरी हुई है वेंगे आत्मक शैली उसे हम बोलते है फिर वह करता है कि मेरा जूता भी अच्छा नहीं है अर्थात मेरी आर्थिक दशा भी अच्छी नहीं है दिखने में मेरा जूता उपर से अच्छा लगता है किन्तु जैसा दिखाई दिता है वास्तब में वैसा नहीं है यनि कि मेरी आर्थिक दशा देखने भर के लिए अच्छी है मैंने तो इसे चुपा रखा है उपर से जैसे जूता ठीक दिखता है लेकिन तला जो है जूत्य का वह है टूटा हुआ है और अंगुठा जमीन से रगड़ खाता है पैनी या सकत मिट्टी आने पर तो रगड़ खाने पर खुन भी बैने लगता है अंगुठे से और इस तरह से पूरा तला गिर जाएगा तो पूरा पावी जख्मी हो जाएगा फिर से वह कहता है कि आर्थिक दूर दश्चा जो है उपर से अच्छी दिखाई देती है लेकिन उसे छुपाने का प्रयास किया गया है अब कहता है कि प्रेमचंद की तरह उनके जूते से अंगुली तो दिखाई नहीं देती है लेकिन तले में से उन्हें चोट लगती रहती है यहाँ पर प्रेमचंद की देहिनी आर्थिक दश्चा के सासाथ खुद की जो दश्चा है उस पर भी उन्हें कुछ परदा डालते हुए परदा डालने की प्रकर्ती जो है उनकी प्रवर्ती है उस पर वेंगे किया है लेखक की भाशा काफी सरल है फिर भय बताता है कि प्रेमचंद जीवन में परिस्तीतियों से समझोता नहीं कर सके और यही उनकी सबसे बड़ी कमी थी क्योंकि समझोता करने वाले लोग सुखी जीवन जीते हैं और जो लोग समझोता नहीं करते हैं उन्हें जीवन में कष्ट उठाने होते हैं और यही कमचोरी प्रेमचंद के प्रमुख उपन्यास गोदान में भी दिखाई देगी। जिसका हीरो जो था हो री था। हो री है इसका हीरो का नम वै कभी भी समझोता नहीं कर सका। और नेम धरम की पालना उसके जीवन की कमचोरी बनी रही हमेशा के लिए। नेम धरम उसके लिए बड़ा बंधन सिधुआ किन्तु फोटो में प्रेमचंद जी संदाज से मुश्कुरा रहे थे उससे लगता है कि उनके लिए शायद ये है नेम धरम बंधन नहीं अपितु मुक्ति थी नेम धरम किसे कहता है अपने नियम पर जो लोग बने रहते हैं करतवे का जो पालन करते हैं उसे नेम धरम बोलते हैं लेखक ने उनकी जो फटी हुई जूते से जो बहार अंगली दिखाई दे रही थी उसे देखकर के कहा कि यह पाउं की अंगली मुझे संकेत करती हुई सी लगती है कि जिस वस्तु से तुम घ्रणा करते हो उसकी तरफ तुम हाथ से नहीं पाउं की इस अंगली से संकेत करते ह यहने की वह प्रतीक है समाज में व्याप्त गुराई की और संकेत करने का अभी नेम धरम का पालन जो है प्रेमचंद के लिए उसकी मजबूरी नहीं है बलकि उसका करतवे है उसे बोज नहीं लगता है नियमों में या करतवे का पालन करना किसी के दबाव में आकर के वह करतवे का पालन नहीं करता है बलकि उसके लिए वह खुश अनुभव करता है इसलिए नेम धरम उसके लिए कोई बंधन नहीं है मुक्ति है नेम धरम उसके लिए जंजीर नहीं है इसलिए उसे कोई जंजीर उसमें नजर नहीं आती है केवल मुक्ति का साधन ही है जिससे वह खुश रहना पसंद करता है और अपनी जो उसकी आर्थिक दशा है उसका जिमेदार होने का उसमें कोई गम नहीं है इसलिए वह हमेशा अपने जीवन की जो दुर्दशा है उसे दुर्दशा नहीं मानता है और उससे खुश रहता है नेमधरम का पालन करना उसे अत्यंत पसंद है इस प्रेकार से आज मैंने आपको यह है अगर आपको इससे सम्मनित गाइड बुक लेनी है जिसमें मैंने multiple choice questions भी आपको वहाँ पढ़ाए थे तो आप मैंने आपको seller का number दिया है description box में आप वहाँ से ले सकते हो काफी बच्चों ने इसका नाम भी पूछा था और हमने बताए भी है हर बार सारे comments का जवाब देना संभाव नहीं हो पाता है इसमें दो तरह की guide आपको मिलती है एक MBD और एक दीपक दोनों के लिए आप seller से contact कर सकते हैं यह आपको पलब्द ना हो Thank you for watching